कर्ण का महानिर्माण। द्रोणाचार्य के बाद कर्ण ने कौरव सेना का सेनापति पद संभाला। उसने प्रतिज्ञा की, या तो वो जीवित रहेगा या अर्जुन।
आज से हम सब केवल विजय के लिए ही लड़ेंगे। अर्जुन और मेरे बीच सिर्फ़ एक ही जीवित रहेगा।
उस घमासान युद्ध में आधे से भी कम सैनिक जीवित बचे थे। मृत्यु का तांडव चारों ओर फैल चुका था। अपने धनुष्य से कर्ण हजारों सैनिकों को मौत के घाट उतार रहा था। पांडव भयभीत हो गए।
कर्ण के तीरों से हमें बचाओ। अब मुझे कुंती के ज्येष्ठ पुत्र को वीरगति देनी ही होगी।
अगले दिन श्री कृष्ण ने अर्जुन का रथ युद्ध के लिए कर्ण के सामने खड़ा किया। दोनों ने एक दूसरे पर तीरों की बौछार की। एक दूसरे के मर्मस्थलों को शोधते हुए उनके तीर चारों ओर उछल रहे थे, पर कर्ण और अर्जुन दोनों ही कुशल धनुर्धर थे। कर्ण के एक तीर ने अर्जुन को घायल कर दिया और मूर्छित होकर वो रथ में गिर गया।
<laughs> तुम मुझसे नहीं बच सकते अर्जुन, तुम अपनी कुशलता दिखाओ।
श्री कृष्ण ने अपने रथ कौशल्य से अर्जुन को कर्ण के कई घातक तीरों से बचाए रखा था। एक समय तो कर्ण का तीर अर्जुन के सिर के सिर्फ चार उंगलियां ऊपर से गया, परंतु श्री कृष्ण ने अपनी दैवी शक्तियों से रथ को जमीन में चार उंगलियां नीचे दबा दिया और अर्जुन बच गया। श्री कृष्ण के साथ न होने पर अर्जुन के बचने की कोई उम्मीद नहीं थी।
तुम्हारे लिए युद्ध जल्द ही खत्म हो जाएगा अर्जुन। <laughs>
परंतु परशुराम ने कर्ण को दिए श्राप के अनुसार युद्ध भूमि पर ऐन वक्त पर कर्ण का रथ चक्र फंसने वाला था और फिर वही उसका अंत होने वाला था।
अरे, मेरा रथ चक्र ज़मीन में फंस चुका है।
कर्ण का रथ चक्र जमीन में फंस चुका था। उसका रथ एक बाजू झुक गया। उस रथ को बाहर निकालने के सभी प्रयत्न विफल हो रहे थे। कर्ण कुशलता से युद्ध नहीं कर पा रहा था।
अर्जुन, यही समय है कर्ण पर वार करके उसे मारने का।
नहीं कृष्ण, संकट में फंसे असहाय व्यक्ति को मारना उचित नहीं है, फिर वो अपना शत्रु ही क्यों ना हो।
अर्जुन, रथहीन पर वार करना युद्ध धर्म के विरुद्ध है।
कर्ण जमीन में फंसे रथ चक्र को बाहर निकालने की कोशिश कर रहा था, परंतु
अर्जुन, क्या तुम द्रौपदी की भरे दरबार में विटंबना भूल गए? उस वक्त कहाँ गई थी कर्ण की धर्मनिष्ठा?
द्रौपदी की विटंबना याद आते ही अर्जुन ने अपना धनुष उठाया।
हाँ, मुझे याद है, पर।
पर क्या कर्ण को क्षमा करने में कोई मतलब नहीं।
अर्जुन ने तीर चलाया और महावीर कर्ण, सर्वश्रेष्ठ धनुर्धर, कुंती का ज्येष्ठ पुत्र महारथी कर्ण ने अपनी अंतिम सांस ली। अपनी माता से त्याग दिए जाने पर भी कर्ण ने अपने बंधुओं के लिए आत्मसमर्पण किया। कर्ण का अंतिम संस्कार स्वयं श्री कृष्ण ने बहुत ही आदरपूर्वक किया। महाभारत के इतिहास में महारथी कर्ण अमर हो गया।